हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में हम लोग बात करने वाले पाकिस्तान सुपर लीग के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है पेशावर जालमी वर्सेस इस्लामाबाद यूनाइटेड, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच रात को आठ बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है गद्दाफी स्टेडियम लाहौर। दोनों टीमों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मैच रहेगा। आगे बढ़ने से पहले Telegram Channel से आपको जुड़ना है, because वही सारे Final Updates आपको मिलते हैं। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। दोस्तों पिच रिपोर्ट की बात करें तो अच्छे खासे यहाँ पे मैचेस हो चुके हैं और एक बैलेंस विकेट देखने को मिल रही है, ठीक है। चेस भी हो सकता है, यहाँ पे डिफेंड भी हो सकता है। यहाँ पे स्पिनर्स को भी हेल्प मिल रहा है, यहाँ पे पेसर्स को भी हेल्प मिल रहा है। ऑब्वियसली बैटर्स को ज़्यादा एडवांटेज रहा है, रन यहाँ पे बहुत रन बने। आप देखोगे तो यहाँ पे 182 बन गए, मुल्तान ने बनाए, पेशावर 140 बना पाई, लाहौर ने 182 बनाए, फिर मुल्तान 130 पे ऑल आउट हो गई। फिर इस्लामाबाद ने 199 बनाए थे, क्वेटा ने चेस कर लिया, 203 बना दिए थे। फिर पेशावर ने 193 बनाए, यहाँ पे क्वेटा ने 141 बनाए तो लाहौर ने चेस किया। इस्लामाबाद यूनाइटेड ने 191 बनाए तो कराची ने भी 190 बना दिए थे। पिछले दो मैचेस देखोगे तो पेशावर ने 185 बनाए थे तो क्वेटा 161 बना पाई थी, और कल के मैच में कराची ने 174 बनाए तो मुल्तान ने चेस कर लिया। तो अगर देखोगे तो मैक्सिमम मैचेस में डिफेंड हुआ है, सेकंड इनिंग में चेस नहीं हो पाया है। और जब पेशावर खेलती है तो पेशावर अगर टॉस जीते तो पहले बैटिंग करने का ही डिसीजन लेती है, because Peshawar ने पहले इनिंग में रन बनाए हैं। यहाँ पे देखोगे 193 बनाए, फिर डिफेंड किया, यहाँ पे 185 बनाए, फिर से डिफेंड किया। तो कुछ इसी तरह से ट्रेंड देखने को मिल रहा है। इस्लामाबाद यूनाइटेड में थोड़ी इंजरी की इशूज़ है, अवेलेबिलिटी भी इशूज़ है, तो थोड़ा सा देख के चलोगे। दोस्तों पेशावर की बात कर लेते हैं। आठ मैचेस हो चुके हैं, चार मैचेस जीत चुके हैं, चार मैचेस लोग हार चुके हैं। अगले दो मैचेस इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, because दो में से एटलीस्ट एक जीतेंगे तो कहीं ना कहीं बनेंगे, दो जीत जाएंगे तो फिर ईजिली क्वालिफाई हो जाएंगे। कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही है पिछले कुछ मैचेस में, और मुझे लगता है मोस्ट लाइकली यही प्लेइंग इलेवन कंटिन्यू रहेगी। साकिब महमूद पुल आउट कर चुके हैं टूर्नामेंट से, तो ये अवेलेबल नहीं रहेंगे। हैदर अली को पिछले मैच में ड्रॉप किया था, कमरान अकमल पिछले दो मैचेस में खेले नहीं है। हो सकता है कोई चेंज देखने को आपको मिल जाए फाइनल टीम में, बट मोस्ट लाइकली यही ग्यारह प्लेयर्स आपको खेलते हुए दिखने चाहिए। अब इसमें देखोगे तो जजाई का फॉर्म ठीक रहा है, तीन अच्छी पारियाँ खेली आउट ऑफ फाइव मैचेस, तो अच्छा किया एवरेज रन। मोहम्मद हैरिस डेब्यू किया, पिछले दो मैचेस में रन बनाए, सॉलिड रन बनाए, अच्छे फॉर्म में दिखे। लियम लिविंगस्टन विथ बैट उतना अच्छा रहा नहीं है। वेस्ट इंडीज़ के सामने भी तीन मैचेस खेले, विद बैट वहाँ पे रन नहीं बना पाए। यहाँ पे भी तीनों मैचेस में देखोगे तो फर्स्ट मैच में ट्वेंटी फोर बनाए थे, पिछले दो मैचेस में बिल्कुल रन नहीं बने, तो ये कंसर्न रहा है लियम लिविंगस्टन के साथ। शोएब मलिक इनके कंसिस्टेंट परफॉर्मर रहे हैं, forty eight, twenty five, fifty two, forty four, पिछले मैच में फिफ्टी एट रन, तो कंसिस्टेंटली रन बने हैं, तो बहुत ज़बरदस्त फॉर्म में है। हुसैन तलात सेकंड लास्ट मैच में इनको ड्रॉप किया था because ज़्यादा रन बन नहीं पा रहे थे, फिर इनको पिछले मैच में खिलाया, फिफ्टी वन बनाए थर्टी थ्री बॉल में, तो एक इंपॉर्टेंट पिक फिर से रहेंगे because ये बॉलिंग भी करते हैं। शेरफेन रुथरफोर्ड हिट और मिस टाइप प्लेयर, एक सेवेंटी रन की पारी जरूर इन्होंने खेली है, बट वो कंसिस्टेंसी अपनी देखने को नहीं मिली। बेन कटिंग के रन बने हैं twenty six, twenty four, fifty two, twenty three, twenty six, thirty six पिछले मैच में फोर्टीन बॉल में।
तो इन इंटरेस्टिंग पारियाँ रही है पिछले मैच में, तो आपको वो सीन याद ही होगा, सोहेल तनवीर के अगेंस्ट इन्होंने एक ही ओवर में चार सिक्सेस बना मारे थे और उसके बाद क्या पूरा कंट्रोवर्सी हुआ आपको याद होगा, मतलब आपको अच्छे से पता ही होगा। वहाब रियाज की बात करें तो ये भी थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते, बट इस सीजन में कुछ ज़्यादा नहीं कर पाए। यासिर खान और टॉम कॉलर कैडमोरे पहले दो मैचेस में खेले थे, उसके बाद ये खेले नहीं। कामरान अकमल की बात करें तो पिछले दो मैचेस में इनको ड्रॉप किया गया है, हैदर अली को पिछले मैच में ड्रॉप किया गया है। बॉलिंग में मोहम्मद उमर है, पिछले पाँच मैचेस खेले हैं, सिर्फ चार ही विकेट्स मिली है। फर्स्ट मैच जो इनका डेब्यू मैच था बहुत बढ़िया इन्होंने स्टार्ट किया था, तीन विकेट ले गए, अगले चार मैचेस में इनको एक ही विकेट मिला है। वहाब रियाज की बात करें तो स्टार्टिंग के चार मैच में इनको एक भी विकेट नहीं था, पिछले तीन मैच में इन्होंने पाँच विकेट्स निकाली है। सलमान इरशाद, इन्होंने इंप्रेस किया, इन्होंने बहुत अच्छी बॉलिंग करी है, पिछले तीन मैच में इनके नाम पे छः विकेट्स है, पर मैच टू विकेट्स। अगर आप देखोगे तो टोटल इन्होंने खेले हैं छः मैचेस और छः मैचेस में निकाल चुके हैं नाइन विकेट्स। एक ही मैच था जहाँ पे ये विकेटलेस गए थे, उस मैच में बॉलिंग अच्छी ही करी थी। लियाम लिविंगस्टन देखो बॉलिंग कर जाते हैं ना, इसी वजह से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। वन डाउन बैटिंग करें, रन नहीं बने हैं, बट बॉलिंग के साथ तीन मैच में दो विकेट से निकाल चुके हैं और पूरे चारों लगभग डाल देते हैं। उस्मान कादिर की बात करें तो सेकंड लास्ट मैच और थर्ड मैच ये खेले नहीं थे, ठीक है। उसके बाद पिछले मैच में खेले तीन विकेट ले गए। एक इंपॉर्टेंट चॉइस है because spinners को कहीं ना कहीं हेल्प मिल रहा है, देख के चलोगे। शोएब मलिक एक पार्ट टाइम बॉलर है, अगर लेफ्ट हैंड बैटर रहेगा तो ही बॉलिंग करेंगे। हुसैन तलात खेले थे, एक दो ओवर डाले थे, एक विकेट ले गए थे और अब तक इन्होंने टोटल तीन विकेट्स निकाली इस साल पीएसएल में। Ben Cutting part time bowler है। अहमद भट्ट एक ही मैच खेले, अरिश अली खान एक ही मैच खेले, सोहेल खान पहले दो मैचेस खेले थे, पैट्रिक ब्राउन पहले दो मैचेस खेले थे, समीन गुल एक ही मैच खेले जो फर्स्ट मैच था। साकिब महमूद ऑब्वियसली ये टूर्नामेंट से बाहर चले जा चुके हैं, तो इनके बारे में ज़्यादा कुछ बात करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों बात करते हैं यूनाइटेड की, तो इनके हो चुके सात मैचेस, सात में से चार जीते, तीन ही हारे हैं, तो इनके पास अभी भी बहुत चांसेस है, तीन मैचेस इनके बचे हुए, तीन में से दो जीतेंगे तो ईजिली क्वालिफाई हो जाएंगे, बट इंपॉर्टेंट है ऑब्वियसली। कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रहेगी, दो चेंजेस रहेंगे। एलेक्स हेल्स पुल आउट हो चुके हैं टूर्नामेंट से तो वो खेलेंगे नहीं, पॉल स्टर्लिंग तो अवेलेबल इन नेशनल ड्यूटी की वजह से। जीशान जमीर पिछले मैच में इंजर्ड हो गए थे, शादाब खान इंजर्ड हो गए थे, तो ये दोनों प्लेयर्स भी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से मुझे लगता है ग्यारह प्लेयर्स इनके रहेंगे। कॉलिन मुनरो अवेलेबल हो चुके हैं इस मैच में, तो एलेक्स हेल्स की जगह वो आ जाएंगे, तो गुरबाज और कॉलिन मुनरो ओपन कर जाएंगे। अखलाक नंबर तीन, आजम खान नंबर चार, आसिफ अली पाँच, लाइम डाउसन छः, फ़हीम अशरफ सात। तो इनके पास है बैटिंग अच्छी खासी है, प्लस इनके पास अच्छे खासे ऑलराउंडर्स है और इनके लिए मेन पेसर्स रहेंगे हसन अली, मोहम्मद वसीम जूनियर, वकास मकसूद, ठीक है। अब देखो इनका जहीर खान भी लेफ्ट आर्म चाइना मान, देख के चलना, हो सकता है आपको खेलते हुए दिख जाए। मोहम्मद हुरैरा के बारे में बहुत सुनने में आ रहा है कि हो सकता है इनको चांस दिया जाएगा एज ए ओपनर और फिर वन डाउन कॉलिन मुनरो खेल सकते हैं। तो अगर आपको मोहम्मद हुरैरा खेलते हुए दिखे, देख के चलना, ठीक है। अब देखो गुरबाज की बात करें तो उतना अच्छा पीएसएल रहा ही नहीं है, सात में से चार मैचेस खेले हैं, स्टार्ट मिला है बट कन्वर्ट नहीं कर पाए इस बार। एलेक्स हेल्स का अच्छा रहा था बट ये अवेलेबल ही नहीं है। कॉलिन मुनरो की बात करें तो इन्होंने तीन मैचेस खेले, कंसिस्टेंटली रन बनाए, फिर अगले दो मैचेस में इंजरी हुई तो अवेलेबल नहीं हो पाए। अब इस मैच में अवेलेबल रहेंगे, इंपॉर्टेंट रहेंगे। शादाब खान अवेलेबल नहीं है। मोहम्मद अखलाक दो मैचेस खेले, कुछ ज़्यादा नहीं कर पाए। आजम खान ऑब्वियसली सारे मैचेस खेले, सिक्सटी फाइव और की एक अच्छी पारी खेली है बट बाकी मैचेस में ज़्यादा रन बने नहीं है। आसिफ अली 28 बने थे पिछले मैच में इलेवन बॉल में, इनका भी पीएसएल बहुत अच्छा रहा नहीं बट टीम की कैप्टनसी करेंगे, शादाब खान नहीं इसी वजह से। लाइम डॉसन ऑलराउंडर है, लेफ्ट राइट हैंड बैटर है, left arm orthodox spin bowling कर लेते हैं। फ़हीम अशरफ ने पिछले दो पारी अच्छी खेली, 55 in 28 ball, 29 in 10 ball not out. तो पिछले दो मैचेस में सॉलिड रहे फ़हीम अशरफ। और शादाब नहीं है तो थोड़ी बैटिंग ऑर्डर भी ऑब्वियसली थोड़ा ऊपर चली जाएगी, बॉलिंग पे थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ज़्यादा बढ़ जाएगी, इंपॉर्टेंट रहेंगे। हसन अली भी बैटिंग कर लेते हैं। अब बेंच पे देखो पॉल स्टर्लिंग अवेलेबल ही नहीं है, मुबासिर खान पिछला मैच खेले नहीं थे, मोहम्मद वसीम जूनियर भी पिछला मैच खेले नहीं थे, बट मेरे हिसाब से ये दोनों इस मैच में कमबैक कर सकते हैं। बॉलिंग में हसन अली है, उतना अच्छा पीएसएल रहा नहीं है, बहुत रन पड़े, बहुत ज़्यादा रन पड़े। विकेट्स की बात करें तो सात मैच में इनको करीबन छः विकेट्स मिली है सिर्फ, और रन देखो इनको यहाँ पे फिफ्टी रन पड़े थे, यहाँ पे फिफ्टी टू रन पड़े थे, यहाँ पे फोर्टी थ्री पड़े थे तीन ओवर में, यहाँ पे फोर्टी नाइन पड़े, पिछले मैच में फोर्टी सेवन रन पड़े, तो रन इन्होंने बहुत ज़्यादा दिए हैं। लाइम डाउसन दो मैचेस खेले, दो मैचेस में दो विकेट्स इनको मिली है। फ़हीम अशरफ की बात करें, फर्स्ट मैच में इनको दो विकेट्स थी फर्स्ट मैच में, अगले छः मैचेस में बॉलिंग तो करिए बट इनको एक भी विकेट नहीं मिला है, ये भी थोड़ा देख के चलना। शादाब खान अवेलेबल नहीं है। वकास मकसूद, इन्होंने बॉलिंग वैसे अच्छी करी है, चार मैचेस खेले, नाइन विकेट्स निकाल चुके हैं भाई साहब, पिछले मैच में भी तीन विकेट्स ले गए थे। जिशान जमीर की बात करें तो ये अवेलेबल नहीं है। आसिफ अली ने एक मैच में दो और तीन ओवर बॉलिंग करी थी, right arm off break spin bowling करी थी और दो विकेट ये ले गए थे। पार्ट टाइम में ज़्यादा बॉलिंग करेंगे नहीं। मोहम्मद वसीम जूनियर, इनका भी पीएसएल उतना अच्छा रहा नहीं, इन्होंने बहुत सारे रन दिए। विकेट्स की बात करें तो इनको करीबन मिली है छः विकेट्स इन सिक्स मैचेस, पिछले मैच में ये खेले नहीं थे, ठीक है। मुबासिर खान पार्ट टाइमर है, ज़्यादा कुछ इनसे उम्मीद मत रखना, राइट आर्म ऑफ स्पिनर है। और मशन लाएंगे, पहले दो मैचेस खेले थे, एक ही विकेट निकला था, हो सकता है इस मैच में खेल जाए, देख के चलना। तो दोस्तों बनाएंगे स्मॉल लीग की team. Wicket keeper section Mohammad Haris open करेंगे, रहमानुल्लाह गुरबाज ओपन करेंगे। दोनों अच्छे पिक से, दोनों मतलब गुरबाज के रन वैसे बने नहीं है, मोहम्मद हैरिस ने पिछले दोनों मैचेस में रन बनाए थे, हैरिस को हम लोग लेके चलेंगे। गुरबाज को भी बैक करूंगा, गुरबाज को भी पिक करूंगा। देखो आजम खान का रोल इंपॉर्टेंट रहेगा because इनकी बैटिंग ऑर्डर शिफ्ट हो जाएगी, थोड़ा नंबर चार पर आ जाएंगे, सिलेक्शन कम रहेगा, थोड़ा बहुत फोर्टी परसेंट सिलेक्शन है, इनको ट्राई किया जा सकता है स्पेशली ग्रैंड लीग में। कामरान अकमल, कॉडमोर मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे, मोहम्मद अखलाक खेलेंगे, देख लेना बैटिंग ऑर्डर कहाँ पे रहेगी, बट मैं बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। चलते बैटिंग सेक्शन में, Shoaib Malik, Alex Hales, Hazratullah Zazai, sorry माफ़ करना एलेक्स हेल्स तो नहीं है, इनके मैं क्यों ले रहा हूँ पता नहीं, हेल्स को ड्रॉप करते हैं because available ही नहीं, शोएब मलिक जजई दोनों को लेते हैं। अब थर्ड बैटर देखो, आसिफ अली नंबर पाँच नंबर छः पे आएंगे मेरे हिसाब से। बॉलिंग पता नहीं कितनी करेंगे नहीं करेंगे, एक ही मैच में बॉलिंग करी, वैसे बहुत कम बॉलिंग करते हैं, रेयर रेयरली बॉलिंग करते हैं, तो इनकी जब बॉलिंग पे ज़्यादा मत करना ट्रस्ट। बैटिंग की पता नहीं कहाँ पे आ जाएंगे, कितनी बैटिंग मिलेगी कहना मुश्किल है। अब ये टीम थोड़ी सी वीक लग रही है तो हो सकता है बैटिंग मिल जाए। रुथरफोर्ड थोड़ा नीचे ही बैटिंग करते हैं, मुनरो तो ऑब्वियसली हम लोग पिक करके चलेंगे because ये ओपन करेंगे फिर वन डाउन आएंगे, तो ये थर्ड बैटर हम लोग कॉलिन मुनरो को ले लेते हैं। बाकी हैदर अली वगैरह आते तो थोड़ा देख के चलना। हुरैरा का थोड़ा देख के चलने के बारे में बहुत सुनने में आ रहा है कि इनको चांस मिल सकता है, बहुत ज़्यादा टैलेंटेड प्लेयर है भाई साहब, अगर खेलते हुए दिखे ट्राइबल पिक रहेंगे, ट्राई कर सकते हो। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, तो यहाँ पे लेते हैं सबसे पहले लियाम लिविंगस्टन को। शादाब खान अवेलेबल नहीं, इनके तरफ देखना मत, लियाम लिविंगस्टन को ले लेते हैं। फिर यहाँ पे बेन कटिंग है, कंसिस्टेंटली पिछले कुछ मैचेस में इनके रन बने हैं, बॉलिंग नहीं कर रहे हैं बट बैटिंग कंसिस्टेंटली कर रहे हैं, नीचे आके बड़े शॉट्स लगाए हैं। हुसैन तलात पिछले मैच में खेले थे, 55 रन बनाए थे, बेन कटिंग के ऊपर आए थे, दो और बॉलिंग भी करी थी, एक विकेट भी ले गए थे। तो उस हिसाब से अगर सोचो तो तलात को लिया जा सकता है बेन कटिंग के ऊपर। फ़हीम अशरफ, देखो मेरे भाई बॉलिंग तो हर मैच में करी है बट विकेट इनको सिर्फ एक ही मैच में मिली थी, वो भी फर्स्ट मैच था, अगले छः मैच में विकेट नहीं है। बैटिंग पिछले दो मैचेस में कंसिडर मतलब रन बनाए हैं और अभी थोड़ी बैटिंग ऑर्डर भी ऊपर नीचे चली जाएगी because Shadab Khan नहीं है। लिया भी जा सकता है, छोड़ा भी जा सकता है, because her match में तो रन नहीं बनाएंगे ना, और बॉलिंग में कितने भी मतलब विकेट्स मिल नहीं रही है, वो एक इशू है। बट बॉलिंग कर रहे हैं ये भी एक प्लस पॉइंट है, because अगर कोई बंदा बॉलिंग कर रहा है तो विकेट लेने के चांसेस बनाता है, ये नोट करके चलना। बाकी लाइम डाउसन है, ले सकते हो। यहाँ पे मुबासिर खान है, दानिश अजीज मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे। Dawson is not a bad choice because सामने राइट हैंड बैटर्स रहेंगे मेरे हिसाब से, तो उनके सामने लाइम डाउसन का रोल इंपॉर्टेंट रहेगा। बैटिंग ठीक ठाक कर लेते, बॉलिंग में एक विकेट ले जाए, बैटिंग में पंद्रह बीस रन बना जाए तो अच्छे खासे पॉइंट देके चले जाते हैं, ये थोड़ा नोट करके चलोगे। अब यहाँ से मैं हुसैन तला तो सबसे पहले ले, ले ही रहा हूँ, बाकी हम लोग सोचेंगे फ़हीम को लेना है कि नहीं लेना है, लाइम डाउसन को लेना है नहीं लेना है। चलते बॉलिंग सेक्शन में, वकास मकसूद को मैं लूँगा, बॉलिंग विकेट टेकिंग ऑप्शन है, बहुत सारे विकेट अब तक ये निकाल चुके हैं, मैचेस कम खेले विकेट ज़्यादा निकालिए तो मैं बेर जरूर पिक करूँगा। हैदर अली है, सॉरी माफ़ करना, हसन अली है, विकेट्स नहीं मिले हैं, रन बहुत पड़े हैं, ये इशू है, बट क्वालिटी बॉलर है, डेथ बॉलर है, तो भाई साहब इनको छोड़ने का मन भी नहीं करता, ये भी थोड़ा देख के चलना। मैं यहाँ पे सलमान इरशाद को ले रहा हूँ उसके बाद, because consistently wicket निकाली। वहाब रियाज के ऊपर सलमान इरशाद ले रहा हूँ because उन्होंने कंसिस्टेंटली विकेट्स निकाली कंपेयर टू वहाब रियाज, और मुश्किल टाइम में बॉलिंग भी करी है और विकेट्स लेके भी गए, तो मैं सलमान इरशाद को बैक करूँगा ओवर वहाब रियाज। मोहम्मद वसीम जूनियर आ जाएंगे, जिशान जमीर नहीं खेलेंगे, मोहम्मद उमर खेलते भी है, तो भाई साहब थोड़ा सिलेक्शन का मैं बॉलिंग वैसे ठीक करिए, विकेट ज़्यादा मिले नहीं है। मशांडी लैंगे आएंगे, इनका थोड़ा देख के चलना, ये आपके लिए गेम चेंजर पिक बन सकते हैं। बाकी और मुझे यहाँ पे कोई खेलता हुआ दिखता नहीं है, जहीर खान वगैरह दिख जाए तो थोड़ा सा देख के चलोगे। जाहिद महमूद का नाम ऐड किया गया है स्क्वाड में, ये शादाब खान के रिप्लेसमेंट है, देखते डायरेक्टली चांस मिलता है नहीं मिलता इनको खेलने का, because अच्छे लेग स्पिनर है, लास्ट ईयर इनका पीएसएल में अच्छा भी रहा था, तो देख के चलना जाहिद महमूद का, ठीक है। अभी के हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे उस्मान कादिर में थोड़ा कंफ्यूज हूँ मैं, उस्मान कादिर ले लूँ या फिर यहाँ पे हसन अली ले लूँ, किसके साथ जाऊँ, because Usman Qadir अच्छी बॉलिंग करी, स्पिनर्स को हेल्प भी मिल रहा है। हसन अली की अगर बात करें तो डेथ में बॉलिंग करते, जरूरत पड़ने पे बैटिंग कर जाते, थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ दोनों में से किसे लूँ। Right now I am going with Hasan Ali, ठीक है। आप इलेवन प्लेयर आप चाहो उस्मान कादिर ले लो, आप चाहो वहाब रियाज ले लो, या तो फिर आपके पास यहाँ पे बेन कटिंग ऑप्शन या फिर फ़हीम अशरफ ऑप्शन, इन दोनों में से कोई एक ले लो, ये आपका कॉल कंप्लीटली रहेगा। मैं फ़हीम अशरफ के साथ बैक करूँगा और गाइस कुछ इस तरीके से बनेगी मेरी टीम। फ़हीम क्यों? Because batting देगा, बॉलिंग देगा, आपको कहीं ना कहीं वो कॉन्फिडेंस होता है कि यार चलो बैटिंग के साथ नहीं तो बॉलिंग के साथ पॉइंट मिल जाएंगे, बॉलिंग के साथ नहीं तो बैटिंग के साथ पॉइंट मिल जाएंगे, दोनों जगह पॉइंट मिल गए तो फिर आपके बल्ले बल्ले। तो इसी वजह से मैं फ़हीम अशरफ को पिक करके चलूँगा। बाकी Usman Qadir is not bad choice, आप हसन अली के जगह पे उस्मान कादिर ले सकते हो, वहाब रियाज लेना है सलमान इरशाद के जगह पे वहाब रियाज ले सकते हो, कंप्लीटली ये आपका कॉल रहेगा। कुछ इस तरीके से बनती है। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो लियाम लिविंगस्टोन को मैं दे रहा हूँ कैप्टनसी। एक सेफ पिक रहते हैं, वन डाउन आते हैं, बॉलिंग देते हैं आपको तीन से चार ओवर, तो कॉन्फिडेंस मिलता है कहीं ना कहीं, और मैक्सिमम पब्लिक उनको ही करके आएगी because Shadab Khan जैसे प्लेइंग इलेवन में नहीं दिखेंगे, सारी पब्लिक लियाम लिविंगस्टोन को कैप्टनसी दे देगी। अब बात आती है वाइस कैप्टनसी की, भाई विसे किसे दिया जाए, ये भी थोड़ा सा रिस्की चॉइस है because यहाँ पे देखोगे तो शोएब मलिक ने कंसिस्टेंटली रन बना, इनके साथ जा सकते हो। जय जय ओपन करते हैं, कॉलिन मुनरो कम बैक करेंगे, इन्होंने भी तीन मैचेस के लिए वहाँ पे कंसिस्टेंटली रन बनाए, तो आप ये चीज़ कर सकते हो, ठीक है। तो आपके ऊपर आप किसे देना चाहते हो, मैं लियाम लिविंगस्टोन को कैप्टनसी और यहाँ पे कॉलिन मुनरो को अभी के लिए वाइस कैप्टनसी दे के चल रहा हूँ। बाकी फाइनल टीम में हम लोग चेंजेस करेंगे, देखने लायक बनेगा दोनों टीम्स किस तरीके से अपने प्लेइंग इलेवन खिलाती है, बैटिंग ऑर्डर किस तरीके से सेट करती है, उसके अकॉर्डिंग हम हमारा फाइनल डिसीजन लेंगे। बट डिफरेंशियल प्लेयर्स अच्छे हैं, फ़हीम है, लाइम डाउसन, इनको रोटेट करके चलो अपने टीम्स में, और जो भी न्यू प्लेयर्स खेलेंगे उनके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, हुरायरा हो जाए, फिर जाहिद महमूद हो जाए, हो सकता कोई खेल जाए जो आपके लिए डिफरेंशियल प्लेयर बनेंगे ग्रैंड लीग के लिए, उनको जरूर ट्राई करना। फाइनल Teams के लिए Telegram Channel से जुड़ो, वहीं पे मैं फाइनल टीम दूंगा according to toss and according to playing eleven, और Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। Thank you so much guys for watching.